ज़िंदगी में कुछ ठीक नहीं हो रहा है तो मैं बस इतना सोचता हूँ कि राह ज़िंदगी अगर आसान होती तो क्या मज़ा था। एक एक्टर को अच्छा दिखाने में बहुत सारे लोगों की मेहनत होती है। मेरे यहाँ पे कोई फैमिली में कोई नहीं है, ज़हनी तौर पर कैसा है, तो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं वो।
सो, आज हमारे साथ है हितेश भारद्वाज जिनको आपने उडारिया सीरियल में बहुत सारा प्यार दिया है और अब ऑडियंस के प्यार से Ghum Hai Kisi Ke Pyar Meiin serial में हमें देखने मिल रहा है वो भी रजत के किरदार में। तो सबसे पहले रजत के किरदार के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जब आपके पास ये किरदार आया तब आपने क्या सोचा, क्या आपका थॉट प्रोसेस था इसके पीछे?
थॉट प्रोसेस बहुत ही सिंपल सा था कि कहानी क्या है और इस किरदार के पीछे की एक कहानी क्या है। मैं जब भी कोई किरदार चुनता हूँ या करने की कोशिश करता हूँ तो मैं हमेशा उसके पीछे की कहानी जानने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि वो किरदार तक वही पहुँचाती है आपको। तो जब मैंने इस रोल के बारे में सुना, रजत के बारे में सुना और रजत की बैक स्टोरी के बारे में सुना, तो वो मुझे बहुत इम्प्रेसिव लगी और मैंने मुझे लगा कि शायद ये मुझे ये रोल करना चाहिए एंड बाय गॉड्स ग्रेस ये होता चला गया, अपने आप होता चला गया।
और इसी के साथ Ghum Hai Kisi Ke Pyar Meiin जो शो है वो हमेशा टीआरपी में टॉप फाइव में रहा है, तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है ऑडियंस की कि अगर मैं एंट्री कर रहा हूँ तो ऑडियंस को मेरा काम पसंद आना चाहिए और आपका जो किरदार है उसमें आप खरे उतरना चाहिए। तो ऐसे सारे जो थॉट प्रोसेस थे वो आपके माइंड में आए कि मैं कैसे खरा उतरूँगा ऑडियंस के अ,
बिल्कुल, सी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है, आप कोई भी रोल करते हैं, इट्स ये टीआरपी तो एक एक बहुत बड़ा रिवॉर्ड है हम सारे एक्टर्स के लिए, लेकिन आप जो भी शो करते हैं वो उतनी मेहनत से करते हैं। आप देख रहे हैं, आप रोज़ यहाँ पर आते हैं, मैं आपको देखता हूँ, आप लोग आके पूरा रिकॉर्ड करते हैं, आप हम सबसे रूबरू होते हैं, चाहे बारिश हो धूप हो, तो एक शो को बनाने में बहुत लोगों का हाथ होता है। सारे लोग यहाँ पर खड़े हुए हैं, एक एक्टर को अच्छा दिखाने में बहुत सारे लोगों की मेहनत होती है, बहुत बहुत बड़ी टीम के साथ हम लोग काम करते हैं। तो टीआरपी एक रिवॉर्ड है, लेकिन अगर टीआरपी नहीं भी आती है तो भी सारे लोग मेहनत के साथ काम करते हैं कि वो एक उम्मीद के साथ। लेकिन हाँ, जब आपके पास टीआरपी है, जब आपके पास देखने वाले लोग हैं, ऑडियंस हैं, जब आपके पास, जब ऑलरेडी आपको इतनी मोहब्बत मिल रही है शो से, सो तो रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बिल्कुल बढ़ जाती है।
और इसी के साथ पुलिस ऑफिसर का किरदार निभा रहे हैं, जैसे कि आपने अ, कहा कि आपने पहले भी निभा चुका है, तो इसमें कौन सा अलग है एंड क्या अलग बात आपको लगती है?
पुलिस ऑफिसर का तो ऑफ कोर्स मैंने काफ़ी ज़्यादा रोल मैंने पुलिस ऑफिसर के लिए किए हैं, मतलब ऐसा नहीं, बट हाँ कभी किसी में मैंने आईएएस ऑफिसर प्ले किया है, किसी में मैंने आईएएस की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं सिविल सर्विस से रिलेटेड मेरे कई सारे शोज़ रहे हैं। और मैंने पुलिस वाला जो उडारियाँ में जो लोगों को बहुत पसंद आया था वो मैंने रोल प्ले किया है। लेकिन ये रोल बहुत डिफरेंट है। एक एटीट्यूड वाइज भी मुझे ऐसा लगता है कि एक बिजनेसमैन जिसने अपने आप को अपने दम पर, अपने अपने वजूद, जिसने अपना वजूद क्रिएट किया हो, वो ये किरदार है। और ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि सिमिलर है बहुत हितेश के साथ, क्योंकि जब मैं शहर में आया था, बॉम्बे में आया था, तो मुझे आ, मेरी कोई, मेरे यहाँ पे कोई फैमिली में कोई नहीं है जो बॉम्बे से रिलेट करता हो या एक्टिंग इस वर्ल्ड में हो। तो मैंने धीरे धीरे करके स्टेप बाय स्टेप अपनी ज़िंदगी को यहाँ तक पहुँचाया है और ऑडियंस की वजह से, आप लोगों के प्यार की वजह से आज मैं ये इतना बड़ा शो भी कर रहा हूँ। So I am always thankful, जो ग्रेटिट्यूड है सबके लिए। तो रजत भी वैसा ही है, रजत ने भी अपनी ज़िंदगी को ऐसे ही बड़ा बनाया है, ऐसे ही वो लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरा है।
जैसे कि रजत तो खरा उतरा ही है अपनी उम्मीदों पे और काफ़ी सक्सेस पा लिया है रजत ने, लेकिन हितेश जो है उन्होंने और कौन-कौन सी सीढ़ियाँ जो है अभी चढ़नी बाकी है, because Mumbai में आ चुके हैं, सेटल हो चुके हैं आप यहाँ पे।
मुझे नहीं पता, मैं जब भी बैठा होता हूँ, बाय the way मैं Aaj Tak के साथ, इंडिया टुडे के साथ नौकरी भी करता हूँ, मैं जॉब करता हूँ इंडिया टुडे में and I am working as a radio jockey with one zero four point eight Ishq F M. So ये मेरी अपनी खुद की कंपनी है। <laughs> मुझे बड़ी खुशी हो रही है बात बोलते हुए कि मैं आज यहाँ पर ये इंटरव्यू कर रहा हूँ। सो जब भी मैं बैठा होता हूँ और मुझे लगता है कि यार ज़िंदगी में कुछ ठीक नहीं हो रहा है, तो मैं बस इतना सोचता हूँ कि राह ज़िंदगी अगर आसान होती तो क्या मज़ा था, राह ज़िंदगी अगर आसान होती तो क्या मज़ा था, जुनून में जीने का मेरा शौक़ अधूरा रह जाता, मैं बढ़ गया खुद को दाव पे लगा के आगे, क्या पता था मेरा हाथ पकड़ खुदा साथ चल रहा था। तो ज़िंदगी भी ऐसे ही है, जब भी आप मायूस हों, निराश हों, जब भी आपको लगे कि ज़िंदगी में कुछ सही नहीं हो रहा है, तो आप ये सोचिए कि आप हैं, आप इस दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं और आपको अभी चलना है। तो हितेश के लिए क्या आगे होने वाला है ये मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ जितना भी होगा, जो भी होगा, मैं अपना काम बड़ी ईमानदारी के साथ करूँगा। ये मैंने डे वन से डिसाइड किया था और आज तक वैसे ही कर रहा हूँ।
और Aaj Tak के साथ भी बने रहेंगे। और सबसे पहले जो नया क्रू आ, आ चुका है, नए कास्ट आ चुके हैं, को स्टार्स आ चुके हैं, सो साथ स्टार्टिंग में जलब होना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है, या तो हो भी जाता है अगर सामने वाला इतना कंफर्टेबल हो। लेकिन सभी के साथ यानी कि भाविका के साथ आपकी कैसी बॉन्डिंग है? काफ़ी शूट्स इतने अभी तक साथ में नहीं हुए, लेकिन जितना भी होता है कि कितनी बॉन्डिंग आपकी बन चुकी है?
अभी तो शूट स्टार्ट हुआ है एंड uh, बहुत स्वीट है वो। uh, हमारी जो भी जितनी भी हमारी थोड़ी थोड़ी बात होती है सीन सीन्स के बीच में, मुझे बहुत अच्छा लगता है। एंड वो uh, आपको समझ में आ जाता है कि एक इंसान ज़हनी तौर पर कैसा है। तो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं वो, जो जिस तरह से वो बात करती हैं या जो जो सेट पर उनका एक अंदाज़ है, जो उनकी एक्टिंग के बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि वो तो सारे लोग कह ही रहे हैं, सब लोग कहते ही हैं। <laughs> तो मैं मैं ये इस पर कमेंट नहीं कर सकता, बट हाँ ये ज़रूर कह सकता हूँ कि वो इंसानी तौर पे और ज़हनी तौर पे बहुत ही बहुत अच्छा है, बहुत उम्दा इंसान है।
तो आखिर में ऑडियंस को क्या कहेंगे, because आपको अभी देख रहे हैं ऑडियंस एंड एक नए अवतार में, सो क्या कुछ कहेंगे?
मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और मैं ये आपके बिना पूरी नहीं कर सकता। तो जब भी आप आप प्लीज़ Ghum Hai Kisi Ke Pyar Meiin देखें और जितना प्यार, जितना अफेक्शन आपने बाकी कैरेक्टर्स के साथ, एक्टर्स के साथ शो किया है, मैं चाहता हूँ कि आप एक एक बार इस किरदार को ज़रूर देखें और अगर आपको लगता है कि वाकई मैंने की है तो प्लीज़ मुझे अप्रिसिएशन भी भेजें। Thank you.
हम भी तो लेकर आते ही हैं आप सबकी ज़िंदगी में 24/7 एंटरटेनमेंट की बारिश। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, आपको पता है आपको क्या करना है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब तो हम आ गए हैं आपके व्हाट्सएप पर भी, तो जल्दी से जाइए और वहाँ पर भी हमें फॉलो कीजिए ताकि आप न मिस करें एंटरटेनमेंट का कोई भी अपडेट।